Hi friends, this is Aman और आज मैं आप लोगों से बात करने वाला हूं दिव्य मेदोहर वटी के बारे में। मैं आपको देने वाला हूं दिव्य मेदोहर वटी का लॉन्ग टर्म रिव्यू और बताने वाला हूं कि क्या सच में ये प्रोडक्ट काम करता है weight loss के लिए या फिर इसके द्वारा किए गए सभी दावे झूठे हैं। और बात करेंगे कि medohar vati को अगर आप यूज़ करते हैं तो क्या क्या सावधानियाँ आपको बरतनी चाहिए, साथ ही साथ क्या ये कंप्लीट सप्लीमेंट है आपके weight loss के लिए, यानी कि सिर्फ इसके भरोसे रह के आप weight loss कर सकते हैं। इन सभी का मैं आपको आज आंसर दूंगा, तो देखते जाइए पूरा वीडियो। फ्रेंड्स, सबसे पहले किसी भी प्रोडक्ट को देखने के लिए हमें जरूरी है कि उसके हम इंग्रेडिएंट्स पर ध्यान दें कि उसमें क्या क्या डाला गया है, किस किस चीज़ से बनाई गई है। तो medohar vati के अगर आप इंग्रेडिएंट देखते हैं तो इसमें आंवला, बहेड़ा, हरड़, गूगल शुद्ध और शिलाजीत, इन सभी का एक्सट्रैक्ट फॉर्म डाला गया है। और आंवला, बहेड़ा और हरड़ मिलके तो त्रिफला बनते हैं। त्रिफला के बाद इसमें गूगल है, यानी कि यहाँ तक ये हो गया त्रिफला गूगल। त्रिफला गूगल के बाद देखें तो इसमें शिलाजीत डाला गया है थोड़ी मात्रा में। अब इन पांचों का क्या काम है? इनका काम है आपकी बॉडी से डिटॉक्सिफिकेशन करना, हानिकारक जो आपके टॉक्सिन्स इकट्ठे हो गए हैं उनको डिटॉक्सिफाई करना, आपकी आंतों को साफ करके, आपके ब्लड को प्योरीफाई करके, आपके टॉक्सिन्स को बाहर निकाल के ये weight loss करता है। ये सारे इंग्रेडिएंट आपके लिए अच्छे हैं, इनका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है और आपकी बॉडी में कुछ ना कुछ फ़ायदा ही करने वाले हैं। इसके बाद अगर देखें तो पाउडर फॉर्म इसमें डाली गई है कुटकी, निशोध, वायविडंग, हरड़, छोटी बबूल गोंद। ये भी एकदम सही है, इंग्रेडिएंट तो इसके सारे ओके हैं। ये क्या काम करते हैं? डिटॉक्सिफिकेशन के अलावा ये आपके डाइजेशन को भी सपोर्ट करते हैं सारे के सारे, साथ ही आपकी हंगर को भी कंट्रोल करने में अहम भूमिका निभाते हैं। निशोध, वायविडंग और बबूल की बात करें तो ये आपकी हंगर को भी कंट्रोल करता है, जिससे कि आप ज़्यादा ना खाएं, बेवजह आप सारा दिन खाते ना रहें। अब फ्रेंड्स बात करते हैं कि क्या ये कंप्लीट सप्लीमेंट है, यानी कि क्या सिर्फ इसके इस्तेमाल से आप अपना weight loss कर सकते हैं, फैट बर्न कर सकते हैं? तो इसका आंसर है नहीं। आज अगर आप मोटे हैं तो आप मोटे क्यों हैं? क्योंकि आपकी डाइट सही नहीं है, आपका खाना पीना सही नहीं है। और सेम डाइट को अगर आप फॉलो करते रहेंगे और फिर इसको medohar vati को ऐड करेंगे तो इसका कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है। हो सकता है आपके वेट जो बढ़ने की प्रोसेस है वो जल्दी ना बढ़ के थोड़ा लेट हो जाए, उसमें थोड़ा सा ये रुकावट पैदा कर दे कि जितना बहुत जल्दी आपका वेट बढ़ता है तो उस स्पीड को थोड़ा सा कंट्रोल कर दे, लेकिन weight loss नहीं करेगा, फैट आपका बर्न नहीं होगा जब तक आप अपनी डाइट को कंट्रोल नहीं करेंगे। डाइट में क्या कंट्रोल करना है? डाइट में आपको कंट्रोल करना है कार्बोहाइड्रेट की इंटेक को कम करना है, प्रोटीन की इंटेक को बढ़ा देना है, पानी ज़्यादा पीना है, साथ ही साथ फाइबर ऐड करना है। फाइबर कैसे ऐड करेंगे? मिक्स वेजिटेबल सैलड खाएं, सूप बना के पी सकते हैं, फ्रूट्स खा सकते हैं। अगर आपने अपनी डाइट में कंट्रोल किया, डाइट में चेंजेस किए, फिर medohar vati आप साथ में लेते हैं तो ये काम करता है। अब बात करते हैं फ्रेंड्स इसको लेने का तरीका क्या है।
तो अगर इसमें तरीका देखें तो इसमें डोजेज में है एक से दो टैबलेट आपको लेनी है दिन में दो बार खाना खाने से पहले। और खाना खाने से पहले क्यों लेनी है? क्योंकि ये आपकी हंगर को कंट्रोल करेगा। अगर आप खाना खाने से आधा घंटा पहले इसको ले लेते हैं एक या दो टैबलेट, तो आपकी हंगर को कंट्रोल करके आपको कम खाने देगा ये, आपकी भूख थोड़ी सी कम हो जाएगी, आपको ज़्यादा खाना नहीं खा पाएंगे और साथ ही साथ जितना भी खाएंगे उसको ये हजम अच्छी तरह से करेगा, डिटॉक्सिफिकेशन अच्छी तरह से करेगा, जिससे कि आपका weight loss होगा। लेकिन ये तभी काम करेगा जैसा कि मैंने आपको बताया, अगर आप अपनी डाइट पर कंट्रोल करेंगे। अब सावधानियां क्या क्या है, अगर आप medohar vati लेना चाहते हैं तो आपको किस किस बात का ख्याल रखना चाहिए। ख्याल सबसे पहले ये रखना चाहिए कि अगर आप प्रेग्नेंट वुमेन हैं या फिर आप ब्रेस्ट फीडिंग मदर हैं या फिर आपको कोई मेडिकल कंडीशन है तो आपको बिना डॉक्टर की सलाह के इसको नहीं लेना चाहिए। प्रेगनेंसी में और ब्रेस्ट फीडिंग में तो बिल्कुल नहीं लेना चाहिए क्योंकि ये बच्चे पे गलत असर डाल सकती है। इसके अलावा अगर आप medohar vati से लेने के बाद कॉन्स्टिपेशन फील करते हैं, कई लोगों की ये समस्या है कि वो बोलते हैं medohar vati लेने से हमें कॉन्स्टिपेशन होगी, तो आप इसको गर्म पानी से लेना शुरू कर दीजिए। वैसे तो इसमें आंवला, हरड़ और बहेड़ा है जो कि कॉन्स्टिपेशन की बहुत अच्छी दवाई है, लेकिन फिर भी किसी को बबूल की वजह से अगर इसमें से कॉन्स्टिपेशन होता है तो आप इसको गर्म पानी से लेना यूज़ कर दें और फाइबर की इंटेक बढ़ा दें थोड़ी सी। आप सैलड का ज़्यादा यूज़ करें, आपकी कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी। तो फ्रेंड्स ये था मेरी तरफ से एक long term review medohar vati का। आप इसको लॉन्ग टर्म्स के लिए यूज़ कर सकते हैं, तीन महीने, चार महीने, पाँच महीने, छः महीने आप इसको यूज़ कर सकते हैं। छः महीने से ज़्यादा आप इसको यूज़ मत कीजिए, वो फिर आपके लिए हेल्दी नहीं रह जाएगा। और सबसे बड़ी बात यह है कि अगर आप कोई डाइट प्लान फॉलो करेंगे, अच्छा खाना खाएंगे, आपकी डाइट में चेंजेस करेंगे, तभी इसका असर होगा, अदरवाइज इसका असर नहीं होगा। प्राइस की बात करें तो हंड्रेड टैबलेट आती है अस्सी रुपये की, एक टैबलेट आपको एक रुपये से भी कम में पड़ती है, तो वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट तो ये हो ही जाता है। फ्रेंड्स आज के लिए इस वीडियो में इतना है। अगर आपका कोई सवाल है, सुझाव है तो कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए, मैं उसका जवाब जरूर दूंगा। वीडियो आपको पसंद आए तो उसको लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इन फ्यूचर भी मैं आपको इन्फॉर्मेशनल वीडियोस देता रहूँ। Thanks a lot for giving your time. Bye bye.